हेलो फ्रेंड्स, बारिश का मौसम है और इसमें अगर एक गर्मा गर्म Fish fry हो जाए तो क्या ही कहने। तो चलिए आज हम बनाने जा रहे हैं pomfret fish fry. ये खाने में भी टेस्टी है और इसे बनाना भी आसान है। आइए देखें इसके Ingredients. तो यहाँ पर हमने लिया है 2 बड़े pomfret fish. इसके अलावा बाकी Ingredients आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहे हैं। ये देखिए, सबसे पहले यहाँ पे हमने फिश को अच्छे से धो के इसे बीच में से ऐसे काट के रखा हुआ है। इसे हमने ऐसे चीरा दिया हुआ है ताकि आप इसमें मसाला अच्छी तरह से मैरिनेट कर सकें। अब हम ले रहे हैं नमक, हल्दी, Fish fry masala और ये Ginger Garlic पेस्ट जिसमें हमने काली मिर्च भी पीस ली है। तो चलिए अब इसे बनाते हैं। सबसे पहले Fish fry मसाले में आप डालें नमक, हल्दी, 2 से 3 बड़े चम्मच Ginger Garlic पेस्ट। इन सारे Ingredients को आप हल्का सा पानी दे के इसे अच्छे से मिला लें ताकि ये एक पेस्ट बन जाए। ये देखिए, ये हमारा पेस्ट बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब हम लेते हैं एक Pomfret fish और ये पेस्ट उसमें लगा लेते हैं। ये देखिए, आपको पेस्ट अच्छे से फिश के दोनों तरफ लगाना है और जहां पर हमने इसमें चीरा दिया है उसके अंदर भी आपको मसाला लगाना है। ऐसा करने से फिश के अंदर भी मसाला जाएगा और ये अच्छे से पक सकेगा। ये देखिए, अब हमने इसे फ्लिप कर लिया है और हम पीछे से तरफ भी मसाला अच्छी तरह से लगा रहे हैं। फिश को मसाले के साथ अच्छी तरह से कोट करें ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आए। ये देखिए, हमने दूसरे फिश में भी मसाला लगा लिया है और दोनों फिश को इस तरह से रख दिया है। मैरिनेट करके आपको फिश लगभग आधे से 1 घंटे तक छोड़ना है। आप चाहें तो आप ये बाहर रख सकते हैं या तो आप ये फ्रिज के अंदर भी रख सकते हैं। अब आप एक पैन में 2 टेबलस्पून तेल लें। तेल को पूरे पैन में अच्छी तरह से फैला लें और तेल आपका अच्छे से गर्म होना चाहिए। जब तेल गर्म हो जाए तब आप इसमें ऐसे एक Pomfret fish को डाल दें। ध्यान रखिए कि फिश का एक तरफ अच्छे से पक जाना चाहिए, उसी के बाद आप इसे फ्लिप करें।
ये देखिए हमारा फिश ऐसे पक रहा है। ये एक तरफ से पक गया है, तो अब हम इसे धीरे से फ्लिप करेंगे, नहीं तो फिश बीच में से ब्रेक हो सकती है। ये देखिए हमने इसे फ्लिप कर लिया है। अब आप इसके दूसरे तरफ भी अच्छे से पका लें। अब हमने ये पका हुआ फिश एक प्लेट में निकाल लिया है। इसमें आप एक आधा नींबू निचोड़ लें, इससे फिश का टेस्ट अच्छा आता है। यहाँ पर हमने फिश को ऐसे सजा लिया है और बस आपका pomfret fish fry बिल्कुल तैयार है। आप इसे ऐसे ही एज अ starter खा सकते हैं या फिर आप इसे गर्मा-गर्म राइस के साथ भी ले सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। हम उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारे चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।